om shanti. आज 29 नवंबर 2020 के अव्यक्त मधुर महावाक्य। और ये अव्यक्त मधुर महावाक्य अव्यक्त बाप दादा ने 23 जनवरी 1987 को सुनाए, जिसमें विशेष बाबा ने ये रूहानी तारा मंडल को देखा। एक है धरती का तारा मंडल, दूसरा है ये रूहानी तारा मंडल। तो बाबा ये रूहानी तारा मंडल को देख रहे हैं और जिस तरह धरती के तारामंडल में अलग-अलग प्रकार के सितारे होते हैं, किसकी चमक कैसी, किसकी चमक कैसी, कोई पुच्छल तारा होता है, कोई गिरने वाला तारा होता है। तो यहाँ भी बाबा कहे इस अलौकिक रूहानी तारामंडल में भी भिन्न-भिन्न प्रकार की चमक वाले सितारे, कोई पुच्छल सितारे भी है तो कोई गिरने वाले सितारे भी है, तो उन सबको स्पष्ट किया बाबा ने। साथ ही साथ बाबा कहे सबसे श्रेष्ठ सितारा कौन सा? सफलता के सितारे। और सफलता के सितारे आत्माओं की विशेषता क्या है, उसको बाबा ने स्पष्ट किया है। सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। aaj ki murli का शीर्षक है सफलता के सितारे की विशेषताएं। आज ज्ञान सूर्य, ज्ञान चंद्रमा अपने चमकते हुए तारामंडल को देख रहे हैं। वह आकाश के सितारे हैं और ये धरती के सितारे। अब दोनों सितारों की कंपैरिजन बाबा सुनाते, तो बाबा कहे वो आकाश के सितारे हैं और यह धरती के सितारे। वह प्रकृति की सत्ता है, ये परमात्मा सितारे हैं, रूहानी सितारे। वह सितारे भी रात को ही प्रकट होते हैं। ये रूहानी सितारे, ज्ञान सितारे, चमकते हुए सितारे भी ब्रह्मा की रात में ही प्रकट होते हैं। वह सितारे रात को दिन नहीं बनाते, सिर्फ सूर्य रात को दिन बनाता है। लेकिन आप सितारे ज्ञान सूर्य, ज्ञान चंद्रमा के साथ साथी बन रात को दिन बनाते हो। जैसे प्रकृति के तारामंडल में अनेक प्रकार के सितारे चमकते हुए दिखाई देते हैं, वैसे परमात्मा तारामंडल में भी भिन्न भिन्न प्रकार के सितारे चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं।
कोई समीप के सितारे हैं और कोई दूर के सितारे भी हैं। कोई सफलता के सितारे हैं तो कोई उम्मीदवार सितारे हैं, कोई एक स्थिति वाले हैं और कोई स्थिति बदलने वाले हैं। दुनिया में सितारे स्थान बदलते, तो बाबा कहे वह स्थान बदलते, यहाँ स्थिति बदलते। जैसे प्रकृति के तारामंडल में पुच्छल तारे भी है, अर्थात तो यहाँ भी पुच्छल तारे कौन है? अर्थात हर बात में, हर कार्य में यह क्यों, यह क्या, यह पूछने की पूछ वाले, अर्थात क्वेश्चन मार्क करने वाले पुच्छल तारे हैं। जैसे प्रकृति के पुच्छल तारे का प्रभाव पृथ्वी पर भारी माना जाता है, ऐसे बार बार पूछने वाले इस ब्राह्मण परिवार में वायुमंडल भारी कर देते हैं। सभी अनुभवी हो जब स्वयं के प्रति भी संकल्प में क्या और क्यों का पूछ लग जाता है, तो मन और बुद्धि की स्थिति स्वयं प्रति भारी बन जाती है। साथ साथ अगर किसी भी संगठन बीच व सेवा के कार्य प्रति क्यों, क्या, ऐसा, वैसा, कैसा, यह क्वेश्चन मार्क की क्यों का पूछ लग जाता है, तो संगठन का वातावरण व सेवा क्षेत्र का वातावरण फौरन भारी बन जाता है। तो स्वयं प्रति, संगठन व सेवा प्रति प्रभाव पड़ जाता है ना। साथ साथ कई प्रकृति के सितारे ऊपर से नीचे गिरते भी हैं, तो क्या बन जाते हैं? पत्थर बन जाते हैं, उल्का बन जाते हैं ना। ऊपर से नीचे अगर तारे गिरते हैं तो पत्थर बन जाते हैं। परमात्मा सितारों में भी जब निश्चय, संबंध व स्वधारणा की ऊंची स्थिति से नीचे आ जाते हैं तो पत्थर बुद्धि बन जाते हैं। कैसे पत्थर बुद्धि बन जाते हैं? जैसे पत्थर को कितना भी पानी डालो लेकिन पत्थर पिघलेगा नहीं। रूप बदल जाता है लेकिन पिघलेगा नहीं। पत्थर को कुछ भी धारण नहीं होता है।
ऐसे में जब पत्थर बुद्धि बन जाते तो उस समय कितना भी कोई भी अच्छी बात महसूस कराओ तो महसूस नहीं करते। कितना भी ज्ञान का पानी डालो लेकिन बदलेंगे नहीं। बातें बदलते रहेंगे लेकिन स्वयं नहीं बदलेंगे। इसको कहते हैं पत्थर बुद्धि बन जाते हैं। तो अपने आप से पूछो, इस परमात्मा तारामंडल के सितारों बीच मैं कौन सा सितारा हूँ? अब रियलाइजेशन देते हैं बाबा कि खुद को देखो कि मैं कौन सा सितारा हूँ। उछल तारा हूँ, स्थान बदलने वाला, स्थिति बदलने वाला, गिरने वाला, कौन सा सितारा हूँ? सबसे श्रेष्ठ सितारा है सफलता का सितारा। सफलता का सितारा अर्थात जो सदा स्वयं की प्रगति में सफलता को अनुभव करता रहे, नित्य आगे बढ़ते रहे, अर्थात अपने पुरुषार्थ की विधि में सदैव सहज सफलता अनुभव करता रहे। सफलता के सितारे संकल्प में भी, स्वयं के पुरुषार्थ प्रति भी कभी पता नहीं ये होगा या नहीं होगा, कर सकेंगे व नहीं कर सकेंगे, ये असफलता का अंश मात्र नहीं होगा। इसको कहते हैं सफलता के सितारे। जैसे स्लोगन है, सफलता जन्म सिद्ध अधिकार है, ऐसे वह स्वयं प्रति सदा सफलता अधिकार के रूप में अनुभव करे। अधिकार की परिभाषा ही है बिना मेहनत बिना मांगने से प्राप्त हो, उसको कहेंगे अधिकार। सहज और स्वतः प्राप्त हो, इसको कहते हैं अधिकार। ऐसे ही एक स्वयं प्रति सफलता, दूसरा अपने संबंध संपर्क में आते हुए, चाहे ब्राह्मण आत्माओं के, चाहे लौकिक परिवार व लौकिक कार्य के संबंध में, सर्व संबंध संपर्क में, संबंध में आते, संपर्क में आते कितनी भी मुश्किल बात को सफलता के अधिकार के आधार से सहज अनुभव करेंगे, अर्थात सफलता की प्रगति में आगे बढ़ते जाएंगे।
हाँ, समय लग सकता है, लेकिन सफलता का अधिकार प्राप्त होकर के ही रहेगा। सफलता का अधिकार प्राप्त होकर ही रहेगा। ऐसे स्थूल कार्य व अलौकिक सेवा का कार्य, अर्थात दोनों क्षेत्र के कर्म में सफलता के निश्चय बुद्धि विजयी रहेंगे। कहाँ कहाँ परिस्थिति का सामना भी करना पड़ेगा, व्यक्तियों द्वारा सहन भी करना पड़ेगा, लेकिन वह सहन करना उन्नति का रास्ता बन जाएगा। सहन करना नहीं लगेगा, लेकिन जैसे उन्नति का रास्ता बन जाएगा। परिस्थिति को सामना करते परिस्थिति स्वस्थिति के उड़ती कला का साधन बन जाएंगे। अर्थात हर बात में सफलता सहज, स्वतः और अवश्य प्राप्त हो। अब बाबा सफलता के सितारे की निशानी बताते। सफलता का सितारा उसकी विशेष निशानी है। तीन निशानी बाबा ने स्पष्ट की है। पहली, कभी भी स्व की सफलता का अभिमान नहीं होगा, वर्णन नहीं करेगा, अपने गीत नहीं गाएगा, लेकिन जितनी सफलता उतना नम्रचित निर्माण निर्मल स्वभाव होगा। तो अभिमान नहीं होगा, नम्रचित निर्माण निर्मल स्वभाव होगा। और दूसरे उसके गीत गाएंगे, लेकिन वह स्वयं सदा बाप के गुण गाएंगे। इतना नम्रचित हो। दूसरी निशानी, सफलता का सितारा कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं करेगा, सदा बिंदी रूप में स्थित रहे। हर कार्य में औरों को भी ड्रामा की बिंदी स्मृति में दिलाए, विघ्न विनाशक बनाए, समर्थ बनाए, सफलता की मंजिल के समीप लाता रहेगा। तो क्वेश्चन मार्क नहीं, खुद बिंदी रूप होकर के ड्रामा की बिंदी सब जगह लगाए, विघ्न विनाशक और दूसरों को भी समर्थ बनाए, और इस तरह सफलता की मंजिल के समीप लाता रहेगा। तीसरी निशानी, सफलता का सितारा कभी भी हद की सफलता के प्राप्ति को देख प्राप्ति की स्थिति में बहुत खुशी और परिस्थिति आई व प्राप्ति कुछ कम हुई तो खुशी भी कम हो जाए, ऐसे स्थिति परिवर्तन करने वाले नहीं होंगे।
सदा बेहद के सफलता मूर्त होंगे। एक रस, एक श्रेष्ठ स्थिति पर स्थित होंगे। चाहे बाहर की परिस्थिति व कार्य में बाहर के रूप से औरों को असफलता अनुभव हो, लेकिन सफलता का सितारा असफलता की स्थिति के प्रभाव में न आए। सफलता के स्वस्थिति से असफलता को भी परिवर्तन कर लेगा। यह है सफलता के सितारे की विशेषताएं। अभी अपने से पूछो, मैं कौन हूं? सिर्फ उम्मीदवार हूं व सफलता स्वरूप हूं? उम्मीदवार बनना भी अच्छा है, लेकिन सिर्फ उम्मीदवार बन चलना, प्रत्यक्ष सफलता का अनुभव न करना, इसमें कभी शक्तिशाली कभी दिल शिकस्त, ये नीचे ऊपर होने का ज्यादा अनुभव करते हैं। जैसे कोई भी बात में अगर ज्यादा नीचे ऊपर होता रहे तो थकावट हो जाती है ना, तो इसमें भी चलते चलते थकावट का अनुभव दिल शिकस्त बना देता है। तो ना उम्मीदवार से उम्मीदवार अच्छा है, लेकिन सफलता स्वरूप का अनुभव करने वाला सदा श्रेष्ठ है। अच्छा, सुना तारामंडल की कहानी? सिर्फ मधुबन का हॉल तारामंडल नहीं है, बेहद ब्राह्मण संसार तारामंडल है। अच्छा, सभी आने वाले नए बच्चे, नए भी हैं और पुराने भी बहुत हैं, क्योंकि अनेक कल्प के हो तो अति पुराने भी हो, तो नए बच्चों का नया उमंग उत्साह, मिलन मनाने का ड्रामा की नूंद प्रमाण पूरा हुआ। बहुत उमंग रहा ना, जाएं जाएं, इतना उमंग रहा, जो डायरेक्शन भी नहीं सुना। मिलन की मस्ती में मस्त थे ना, कितना कहा कम आओ कम आओ, तो कोई ने सुना? बाप दादा ड्रामा के हर दृश्य को देख हर्षित होते कि इतने सब बच्चों को आना ही था, नियति ये थी कि आना ही था, इसलिए आ गए। सब सहज मिल रहा है ना? पूछ रहे बाबा, खातरी कर रहे इतने आ गए, अब सब सहज मिल रहा है ना, मुश्किल तो नहीं है ना? यह भी ड्रामा अनुसार समय प्रमाण रिहर्सल हो रही है। सभी खुश हो ना? मुश्किल को सहज बनाने वाले हो ना? हर कार्य में सहयोग देना।
इशारा भी दे रहे हैं, हर कार्य में सहयोग देना, जो डायरेक्शन मिलते हैं उसमें सहयोगी बनना, अर्थात सहज बनाना, अर्थात हर कार्य को सहज बनाना। अगर सहयोगी बनते हैं तो पांच हजार भी समा जाते, और सहयोगी नहीं बनते अर्थात विधि पूर्वक नहीं चलते तो पांच सौ भी समाना मुश्किल है। इसलिए दादियों को ऐसा अपना रिकॉर्ड दिखाकर जाना जो सबके दिल से यही निकले कि पांच हजार पांच सौ के बराबर समाये हुए थे। इसको कहते हैं मुश्किल को सहज करना। तो सबने अपना रिकॉर्ड बढ़िया भरा है ना, सर्टिफिकेट यानी प्रमाण पत्र अच्छा मिल रहा है। ऐसे ही सदा खुश रहना और खुश करना, तो सदा ही तालियां बजाते रहेंगे। अच्छा रिकॉर्ड है, इसलिए देखो ड्रामा अनुसार दो बार मिलना हुआ है। ये नयों की खातरी ड्रामा अनुसार हो गई। अच्छा, सदा रूहानी सफलता के श्रेष्ठ सितारों को सदा एक रस स्थिति, एक रस स्थिति द्वारा विश्व को रोशन करने वाले, ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा के सदा साथ रहने वाले, सदा अधिकार के निश्चय से नशा और नम्रचित स्थिति में रहने वाले, सदा अधिकार के निश्चय से नशे और नम्रचित स्थिति में रहने वाले, ऐसे परमात्मा तारामंडल के सर्व चमकते हुए सितारों को ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा बाप दादा की रूहानी स्नेह संपन्न याद प्यार और नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। फिर पार्टियों से पर्सनल मुलाकात है बाबा की। पहली पार्टी, अपने को सदा निर्विघ्न विजयी रत्न समझते हो। विघ्न आना यह तो अच्छी बात है, लेकिन विघ्न हार न खिलाए। विघ्नों का आना अर्थात सदा के लिए मजबूत बनाना। विघ्नों को भी एक मनोरंजन का खेल समझ पार करना, इसको कहते हैं निर्विघ्न विजय। तो विघ्नों से घबराते तो नहीं, बहुत गहरी बात बाबा ने बताई कि विघ्नों का आना अर्थात सदा के लिए मजबूत बना। विघ्नों को एक मनोरंजन का खेल समझकर पार, इसको कहते हैं निर्विघ्न। निर्विघ्न का मतलब ये नहीं विघ्न आएगा ही नहीं, विघ्न तो आएंगे लेकिन कैसे उसको पार करते, विजयी होकर के जब उसको पार करते तो उसको कहते हैं निर्विघ्न विजयी। तो विघ्नों से घबराते तो नहीं, जब बाप का साथ है तो घबराने की कोई बात ही नहीं। अकेला कोई होता है तो घबराता है, लेकिन अगर कोई साथ होता है तो घबराते नहीं, बहादुर बन जाते हैं। तो जहां बाप का साथ है वहां विघ्न घबराएगा या आप घबराएंगे? सर्वशक्तिवान के आगे विघ्न क्या है? कुछ भी नहीं। इसलिए विघ्न खेल लगता, मुश्किल नहीं लगता। विघ्न अनुभवी और शक्तिशाली बना देता है। जो सदा बाप की याद और सेवा में लगे हुए हैं, बिजी है, वह निर्विघ्न रहते हैं। अगर बुद्धि बिजी नहीं रहती तो विघ्न व माया आती है। अगर बिजी रहे तो माया भी किनारा कर लेंगी, आएगी नहीं, चली जाएगी। माया भी जानती है कि यह मेरा साथी नहीं है, अभी परमात्मा का साथी है, तो किनारा कर लेंगे। अनगिनत बार विजयी बने हो, इसलिए विजयी प्राप्त करना बड़ी बात नहीं है। जो काम अनेक बार किया हुआ होता है वह सहज लगता है। तो अनेक बार के विजयी सदा राजी रहने वाले हो ना। माताएं सदा खुश रहती हो, कभी रोती तो नहीं। कभी कोई परिस्थिति ऐसी आ जाए तो रोएगी? बहादुर हो। पांडव मन में तो नहीं रोते, क्या हुआ ऐसे रोना तो नहीं रोते। बाप का बनकर भी अगर सदा खुश नहीं रहेंगे तो कब रहेंगे? बाप का बनना माना सदा खुशी में रहना। न दुख है न दुख में रोएंगे, सब दुख दूर हो गए। तो अपने इस वरदान को सदा याद रखना। अच्छा, दूसरी पार्टी से अपने को इस रूहानी बगीचे के रूहानी रूहे गुलाब समझते हो। जैसे सभी फूलों में गुलाब का पुष्प खुशबू के कारण प्यारा लगता है, तो वह है गुलाब और आप सभी है रूहे गुलाब।
रूहे गुलाब अर्थात जिसमें सदा रूहानी खुशबू हो। रूहानी खुशबू वाले जहां भी देखेंगे, जिसको भी देखेंगे तो रूह को देखेंगे, शरीर को नहीं देखेंगे। स्वयं भी सदा रूहानी स्थिति में रहेंगे और दूसरों की भी रूह को देखेंगे। इसको कहते हैं रूहानी गुलाब। ये बाप का बगीचा है। जैसे बाप ऊंचे ते ऊंचा है, ऐसे बगीचा भी ऊंचे ते ऊंचा है। जिस बगीचे का विशेष श्रृंगार रूहे गुलाब आप सभी हो, और ये रूहानी खुशबू अनेक आत्माओं का कल्याण करने वाली है। आज विश्व में जो भी मुश्किल आते हैं उसका कारण ही है एक दो को रूह नहीं देखते। देह अभिमान के कारण सब समस्याएं हैं। देही अभिमानी बन जाएं तो सब समस्याएं समाप्त हो जाए। तो आप रूहानी गुलाब विश्व पर रूहानी खुशबू फैलाने के निमित्त हो। ऐसे सदा नशा रहता है, कभी एक कभी दूसरा नहीं, सदा एक रस स्थिति में शक्ति होती है। स्थिति बदलने से शक्ति कम हो जाती है। सदा बाप की याद में रह, जहां भी सेवा का साधन है, चांस लेकर आगे बढ़ते जाओ। परमात्मा बगीचे के रूहानी गुलाब समझ रूहानी खुशबू फैलाते रहो। कितनी मीठी रूहानी खुशबू है, जिस खुशबू को सब चाहते हैं। ये रूहानी खुशबू अनेक आत्माओं के साथ साथ अपना भी कल्याण कर लेती है। बाप दादा देखते हैं कितनी रूहानी खुशबू कहाँ कहाँ तक फैलाते रहते हैं। जरा भी कहाँ देह अभिमान मिक्स हुआ तो रूहानी खुशबू ओरिजिनल नहीं हो। सदा इस रूहानी खुशबू से औरों को भी खुशबूदार बनाते चलो। सदा अचल हो, कोई भी हलचल हिलाती तो नहीं। कुछ भी होता है सुनते देखते, कुछ भी होता है सुनते देखते थोड़ा भी हलचल में तो नहीं आ जाते। जब नथिंग न्यू है तो हलचल में क्यों आए? कोई नई बात हो तो हलचल हो। यह क्या क्यों अनेक कल्प हुई है। इसको कहते हैं ड्रामा के ऊपर निश्चय बुद्धि। सर्वशक्तिवान के साथी है, इसलिए बेपरवाह बादशाह है। सब फिक्र बाप को दे दिए तो स्वयं सदा बेफिक्र बादशाह, सदा रूहानी खुशबू फैलाते रहो तो सब विघ्न खत्म हो जाए।
तो ये थे बाबा के मधुर महावाक्य। अब बाबा का मधुर वरदान सुनते हैं। प्रत्यक्षता के समय को समीप लाने वाले सदा शुभ चिंतक और स्वचिंतक भव। प्रत्यक्षता के समय को समीप लाने वाले सदा शुभ चिंतक और स्वचिंतक भव। सेवा में सफलता का आधार है शुभ चिंतक वृत्ति, क्योंकि आपकी यह वृत्ति आत्माओं की ग्रहण शक्ति व जिज्ञासा को बढ़ाती है। इससे वाणी की सेवा सहज सफल हो जाती और स्व के प्रति स्वचिंतन करने वाली स्वचिंतक आत्मा सदा माया प्रूफ, किसी की भी कमजोरियों को ग्रहण करने से व्यक्ति व वैभव की आकर्षण से प्रूफ हो जाती है। तो जब यह दोनों वरदान प्रैक्टिकल जीवन में लाओ, तब प्रत्यक्षता का समय समीप आए। दोनों वृत्ति कौन सी? शुभ चिंतक और स्वचिंतक। आज का स्लोगन है, अपने संकल्पों को भी क्या करो, अपने संकल्पों को भी अर्पण कर दो तो सर्व कमजोरियां स्वतः दूर हो जाएंगी। अपने संकल्पों को भी अर्पण कर दो तो सर्व कमजोरियां दूर हो जाएंगी। अच्छा, ओम शांति।